Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो कैसे हो आप सब? आई होप सभी बढ़िया होंगे और तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो देखिए, लास्ट वीडियो में एक क्वेश्चन था कि कुंभलगढ़ का किला कहाँ स्थित है। वैसे कुंभलगढ़ का किला कहाँ है? राजसमंद में ही स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 111, बीसलपुर बांध कहाँ स्थित है? बीसलपुर बांध कहाँ स्थित है? ज्योग्राफी में बहुत अच्छे से पढ़ा है आप लोगों ने, टोंक जिले में स्थित है, देवली कस्बे के पास। और बीसलपुर बांध जो है वो बनास नदी पर बना है। किस बांध का पानी जयपुर के लिए जीवनदायी कहा जाता है? तो वह बीसलपुर बांध का पानी ही है। किस बांध का पानी जयपुर के लिए जीवनदायी कहा जाता है? बीसलपुर बांध का पानी। बीसलपुर बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? बीसलपुर बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो मैंने आपको बताया कि बनास नदी पर। बीसलपुर बांध का निर्माण कब करवाया गया था? तो देखिए कब करवाया गया था? 1999 ईस्वी में। नेक्स्ट है, सुनहरी कोठी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? सुनहरी कोठी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? यह नजरबाग रोड पर बड़ा कुआं के निकट टोंक में स्थित है। ठीक है, डायरेक्ट पूछा भी जा सकता है कि सुनहरी कोठी राजस्थान में कहाँ स्थित है, किस जिले में, तो आंसर क्या है? टोंक जिला। टोंक स्थित सुनहरी कोठी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? टोंक में स्थित जो सुनहरी कोठी है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे जाना जाता है गोल्डन मैंशन या शीश महल। सुनहरी कोठी को राजस्थान सरकार द्वारा ऐतिहासिक स्मारक कब घोषित किया गया? सुनहरी कोठी को राजस्थान सरकार द्वारा ऐतिहासिक स्मारक कब घोषित किया गया? 7 मार्च 1996 को। 7 मार्च 1996 को घोषित किया गया। डिग्गी कल्याण जी का मंदिर कहाँ स्थित है? डिग्गी कल्याण जी का मंदिर जो है वह कहाँ स्थित है? यह टोंक जिले में ही शहर से 60 किलोमीटर दूर स्थित है। टोंक जिले में शहर से 60 किलोमीटर दूर स्थित है। डिग्गी कल्याण जी का मंदिर कितना पुराना माना जाता है? डिग्गी कल्याण जी का मंदिर कितना पुराना माना जाता है? तो यह छप्पन सौ वर्ष पुराना माना जाता है। डिग्गी कल्याण जी का मंदिर किस देवता को समर्पित है? डिग्गी कल्याण जी का मंदिर किस देवता को समर्पित है? यह श्री डिग्गी कल्याण जी को समर्पित है। श्री डिग्गी कल्याण जी को किसका अवतार माना जाता है? श्री डिग्गी कल्याण जी को किसका अवतार माना जाता है? तो भगवान विष्णु को, श्री डिग्गी कल्याण जी को किसका अवतार माना जाता है? भगवान विष्णु का।
राजस्थान का अन्न भंडार किसे कहा जाता है? तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि राजस्थान का अन्न भंडार जो है वो किसे कहा जाता है? तो आंसर क्या है? श्री गंगानगर। ज्यादा डीप में जाके आपसे हिस्ट्री में नहीं पूछा जाता है, आप लोगों से ज्योग्राफी में थोड़ा सा अच्छे तरीके से क्वेश्चन जो है एग्जाम में आता है और पॉलिटी में आपके कंसेप्ट क्लियर हो तो क्वेश्चन जो है वो कैसे भी पूछ लिया जाए, ठीक है। और हिस्ट्री में ज्यादा डीप में जाके आपके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बस कौन से स्मारक कहाँ है, कौन सा किला कहाँ है, ठीक है, वह किसने बनवाया था, इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछते हैं। लेकिन आप लोग इतना ज्यादा डीप में जाकर हर चीज को खोजते हैं और टेंशन में आ जाते हैं कि हमारे एग्जाम में पता नहीं कौन सा क्वेश्चन जो है वह आने वाला है। तो इसके लिए जरूरी है कि आप जो लास्ट, लास्ट ईयर जो क्वेश्चन paper आए हुए हैं उनको आप उठाकर देखें और हिस्ट्री के क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करें। आपसे सभी क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएँगे यदि आपने बहुत अच्छे से सिक्स से टेंथ को कंप्लीट कर लिया है। बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा का निर्माण कब व कहाँ किया गया था? बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा का निर्माण कब व कहाँ किया गया था? तो श्री गंगानगर में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में बाबा फतेह सिंह की देखरेख में किया गया था। श्री गंगानगर में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में बाबा फतेह सिंह की देखरेख में किया गया था। बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा में मेला कब लगता है? तो यह मेला जो है वह हर माह अमावस्या में लगता है। किस कारण बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा को बुड्ढा जोहड़ का नाम दिया गया था? तो जत्थेदार बुड्ढा सिंह की प्रेरणा से अधर्मी मस्सा रंग का सिर काट गुरुद्वारा में लाने के कारण बुड्ढा जोहड़ गुरुद्वारा को बुड्ढा जोहड़ का नाम दिया गया। हिंदू मलकोट सीमा किन मुख्य राजनीतिक स्थलों को अलग करती है? तो बहुत अच्छे से आप लोगों ने ज्योग्राफी में क्लियर किया है ये चीज कि हिंदू मलकोट सीमा जो है वह कहाँ है? श्री गंगानगर में, जो कि भारत और पाकिस्तान इन दोनों स्थलों को अलग करती है, जो कि श्री गंगानगर से 25 किलोमीटर दूरी पर है। हिंदू मलकोट सीमा का नाम किसके नाम से रखा गया है? हिंदू मलकोट सीमा का नाम किसके नाम से रखा गया है? तो यह बीकानेर के दीवान हिंदूमल के सम्मान में रखा गया। ठीक है, याद रखना है, श्री गंगानगर में है हिंदू मलकोट सीमा और पाकिस्तान से लगती है जो, और किसके नाम से रखा गया? बीकानेर के दीवान हिंदूमल के सम्मान से।
झीलों की नगरी किसे कहा जाता है? झीलों की नगरी किसे कहा जाता है? तो उदयपुर में जहाँ बहुत सारी झीलें हैं, इसीलिए इसे झीलों की नगरी कहा जाता है। पिछोला झील कहाँ स्थित है? तो पिछोला झील भी उदयपुर में स्थित है, पिछोला गाँव में। पिछोला झील में स्थित द्वीपों के क्या नाम हैं? पिछोला झील में स्थित द्वीपों के क्या नाम है? जग निवास और जग मंदिर। नेक्स्ट है, पिछोला झील के पूर्व में स्थित पैलेस का क्या नाम है? पिछोला झील के पूर्व में स्थित पैलेस का क्या नाम है? City palace. पिछोला झील से नहर द्वारा जुड़ी हुई कृत्रिम झील का नाम क्या है? तो वह कौन सी झील है? कृत्रिम झील, फतेह सागर झील, जो कैसी है? कृत्रिम झील है। फतेह सागर झील को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? फतेह सागर झील को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो इसे कनौट बाँध के नाम से जानते थे। नेक्स्ट देखिए, फतेह सागर झील का उद्घाटन किसने किया था? फतेह सागर झील का उद्घाटन किसने किया था? तो यह ड्यूक ऑफ कनौट द्वारा किया गया था। तो पहले इसका नाम भी इन्हीं के नाम पर रखा गया था। तो फतेह सागर झील का उद्घाटन भी ड्यूक ऑफ कनौट ने किया था। उदयपुर की सौर वैधशाला कहाँ स्थित है? उदयपुर की सौर वैधशाला कहाँ स्थित है? यह फतेह सागर झील के मध्य द्वीप पर स्थित है। सहेलियों की बाड़ी का निर्माण किसने करवाया था? सहेलियों की बाड़ी का निर्माण किसने करवाया था? उदयपुर में करवाया था महाराणा संग्राम सिंह द्वितीय द्वारा महिलाओं के लिए। ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है किसके लिए करवाया होगा, महिलाओं के लिए। किसने करवाया? महाराणा संग्राम सिंह ने। कहाँ करवाया? उदयपुर में। भारतीय लोक कला मंडल नामक सांस्कृतिक संस्थान राजस्थान के किस जिले में है? तो ये क्वेश्चन भी आप लोग अच्छे से कर चुके हैं, उदयपुर जिले में स्थित है। उदयपुर में स्थित भारतीय लोक कला मंडल किन राज्यों की संस्कृति, त्योहारों, लोक कला और लोकगीत के लिए समर्पित है? यह राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश, इन तीनों राज्यों की संस्कृति, त्योहार, लोक कला और लोकगीत इनके लिए समर्पित है। सहस्त्रबाहु मंदिर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है यह। इसे सास बहू का मंदिर कहा जाता था, जो कि धीरे-धीरे परिवर्तन होकर क्या बन गया? सहस्त्रबाहु मंदिर। सास बहू का मंदिर कहाँ स्थित है? तो यह मंदिर जो है वह उदयपुर में स्थित है। नागदा उदयपुर से 22 किलोमीटर दूर स्थित है सास बहू का मंदिर। तो ये लास्ट क्वेश्चन था इस चैप्टर का, और चैप्टर होता है आपका कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.